जय हिंद प्यारे बच्चों। देखिए, किसी भी पेपर के लिए आप पेपर देने जाते हैं तो आप फॉर्म भरते हैं। जब आप फॉर्म भरते हैं तो आपको, आपसे वहाँ पर आपकी उम्र निकाली जाती है या फॉर्म में बताया जाता है कि भाई उम्र आपकी इतनी होनी चाहिए। जैसे मान लो किसी पेपर में, कोई पेपर में आ, मतलब कोई भी वैकेंसी निकली, कोई भी एग्जाम के लिए वैकेंसी निकली और वैकेंसी में आपसे एज मांगी गई है या आपको कोई भी फॉर्म भरना है और आपकी उम्र बता दी गई है, क्या आपकी उम्र साहब इक्कीस वर्ष से लेकर चौबीस वर्ष के बीच होनी चाहिए, इक्कीस से चौबीस के बीच में होनी चाहिए, इतनी उम्र आपकी होनी चाहिए, ठीक है। अब आपको नहीं पता है कि आपकी उम्र कितनी है, तो पेपर में Notification में जहां भी आप फॉर्म भरते होंगे वहां पर बताया जाता है कि एज किस डेट को काउंट की जाएगी, है ना। मान लो दे रखा है कि साहब जो डेट age count करने की डेट है वो आज की तारीख दे रखी है, जैसे आज की तारीख है आपका उनतीस अक्टूबर, उनतीस अक्टूबर 2022, आज की डेट दे रखी है 29 अक्टूबर 2022, ठीक है, आज की डेट दे रखी है। तो मैं इसको 29 और अक्टूबर का मतलब हो गया 10 2022, कुछ इस तरह से लिख लेता हूं। ये हमारी डेट है, इस डेट को उम्र काउंट होगी। अब इस डेट तक हमें निकालना है कि हमारी उम्र कितनी है। अब मान लो कोई बच्चा है, उसको अपनी उम्र निकालनी है, उसको पता नहीं है कि भाई मेरी उम्र कितनी है सर, तो देखो कैसे निकालोगे आप अपनी उम्र। आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ तो पता होगी, डेट ऑफ बर्थ सबके डॉक्यूमेंट में होती है, तो आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है सबसे पहले ये जानो। डेट ऑफ बर्थ आपके ही आपके इंटर हाई स्कूल की मार्कशीट में लिखी रहती है आपकी डेट ऑफ बर्थ। आपकी डेट ऑफ बर्थ मान लो किसी बच्चे की डेट ऑफ बर्थ है, मैं मान लेता हूं एक एक दो हजार, एक एक दो हजार पांच है, एक एक दो हजार पांच है किसी बच्चे की ये डेट ऑफ बर्थ है, एक एक दो हजार पांच को उसका जन्म हुआ है। अब उसको निकालनी है कि उसकी उम्र कितनी है, ठीक है। तो इसके लिए सिंपल सा फॉर्मूला है, जो डेट दे रखी है उसमें से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को घटा दो। जो डेट दे रखी है उसमें से क्या डेट दे रखी है कि इस डेट को काउंट करेंगे हम, तो इस डेट ऑफ बर्थ में से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को घटा दो। अब ये घटाने का फॉर्मूला समझो, देखो ये घटाने का फॉर्मूला ही बड़ा तगड़ा फॉर्मूला है। यहाँ पर डेट दे रखी है उन्होंने उनतीस दस को 2022 को हम काउंट कर रहे हैं। बच्चे की उम्र कितनी है? बच्चे की है एक एक दो हजार पांच है। सबसे पहले आप समझिए, सबसे पहले आपको डेट में से घटाना है, तारीख में से। तो ये तारीख है 29 तारीख है, 29 में से एक जाएगा कितना बचेगा ये बताओ बस मुझे। 29 में से एक जाएगा कितना बचेगा? 28, यानी 28 तो हो गए दिन, ये दिन है, ठीक है। अब महीना देखना है हमें, 10 महीने हैं ये, ये मंथ है और ये एक महीना है। 10 महीने में से एक महीना चला जाएगा, 10 महीने में से एक महीना चला जाएगा, कितना बचेगा भैया? 9 महीने, ठीक है। 2022, 2000 को छोड़ो, क्योंकि यहाँ भी 2000 यहाँ भी 2000 22 में से पाँच घटाओगे 22 में से पाँच घटाओगे, ये 22 है 22 में से पाँच घटाओगे, कितना बच्चा भैया? तो ये बच्चा 17 यानी 17 अब सुनो, उस बच्चे की उम्र आज की डेट में, यानी आज की डेट का मतलब है जो डेट एग्ज़ाम में मांगी गई है, उस डेट को कितनी उम्र है आपकी? तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ प्रिय विद्यार्थियों कि उसकी उम्र है सत्रह साल, सत्रह वर्ष है, ये नौ महीने हैं और अट्ठाईस दिन। इस डेट को उसकी उम्र इतनी है। क्या ये समझ में आ रहा है आपके? इस डेट को उसकी उम्र कितनी है? चलो एक और निकाल लेते हैं, एक और निकाल लेते हैं। मान लो वो आपसे कह रहा है कि हम डेट उम्र काउंट करेंगे, उम्र काउंट करने की जो जो तारीख है वो दे रखी है उसने एक एक दो हजार तेईस। एसएससी जीडी में भी यही दे रखा है, एक एक दो हजार तेईस। अब बच्चों आप अपनी एज कैसे निकालोगे? फॉर्म भरोगे तो आप उम्र निकालोगे कैसे कि आपकी कितनी उम्र है, आप एलिजिबल हो के नहीं फॉर्म भरने के लिए, ठीक है। अब मान लो यहाँ पर 18 से 23 साल की उम्र मांगी गई है कि आपकी उम्र 18 से 23 साल के बीच में होनी चाहिए। तो अब आपकी आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, date of birth, date of birth आपकी वो कितनी दे रखी है ये और बता देता हूं। आपकी डेट ऑफ बर्थ मान लो दे रखी है, आपके फॉर्म में दे रखी होती है आपकी डेट ऑफ बर्थ। मान लो आपकी डेट ऑफ बर्थ है सत्रह जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे, सत्रह जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे। अब आपको अपनी उम्र नहीं निकालना आ रहा है कि सर कैसे निकालना है, तो आपकी उम्र होगी कितनी मैं आपको बता देता हूं निकालना। तो जो भी आज की तारीख है या जो फॉर्म भरने की जो डेट है, जिस डेट को उम्र मांगी गई है, एक एक दो हजार तेईस को उन्होंने उम्र काउंट करने के लिए कहा है, इस डेट को उम्र काउंट होगी, तो इस डेट से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को घटा दो, सिंपल घटाना है और कुछ भी नहीं करना। चलो घटा लेते हैं यहां पर। अब आप देखेंगे कैसे घटाएंगे, तो सबसे पहले तारीख में से ये घटाओगे, आप तारीख घटाओगे, महीने में से महीने घटाओगे और वर्ष में से वर्ष घटाओगे। अब यहां देखो आप, एक तारीख है और यहां सत्रह तारीख है, तो एक में से सत्रह नहीं जा सकता ना, तो यहां से आप ले लो एक, इधर से ले लोगे एक महीना, तो यहां पर क्या हो गया, एक महीना लोगे तो यहां पर हो गए तीस दिन मान लो उसे, तीस प्लस ऑलरेडी एक दिन ये दे रखा है, यानी इकतीस हो गए। इकतीस दिन में से, इकतीस में से आपको घटाना कितना है, सत्रह घटाना है। इकतीस में से सत्रह घटाओगे आप, इकतीस में से सीधे सीधे कितना घटाना है, सॉरी इकतीस है ये, इकतीस में से सत्रह घटाओगे तो कितना बचेगा आप सबको पता है, चौदह बचेगा, तो चौदह दिन हो गया। प्लस अब यहां पर महीना हमने एक ले लिया था, एक ही महीना था वो भी ले लिया, तो यहां से एक वर्ष ले लेंगे, तो यहां पर महीने कितने हो गए, एक वर्ष में कितने महीने होते हैं, बारह, तो अब ये एक तो इधर चला गया था, यहां पर महीने कितने हैं, अब बारह महीने हैं, और यहां वर्ष कितने बचे, एक वर्ष कम हो गया है, तो ये 2022 हो गया है, अब ये 2022 वर्ष हो गया। अभी के लिए समझने के लिए समझना, अब यहाँ 12 महीने में से 7 महीने जाएंगे तो 5 महीने बचेंगे, और 2022 में से उन्नीस सौ अठानवे घटाओगे आप तो ये कितना बचेगा? 24 बचेगा। यानी उस बच्चे की उम्र जिसकी डेट ऑफ़ बर्थ सत्रह पांच उन्नीस सौ अठानवे है, उसकी उम्र कितनी है? तो देखो 24 तो वर्ष का है वो, 24 साल का है वो। महीने कितने का हो गया भैया? 24 साल 5 महीने और 14 दिन का है वो। उसकी उम्र कितनी है? तो 24 वर्ष 5 महीने और 14 दिन, इतनी उम्र है उस बच्चे की। क्या आप समझ पा रहे हैं उम्र निकालना? अगर आपको अभी भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद प्यारे बच्चों।